नेटवर्क इशू अब क्या करें बीच में डेफिनेटली सिस्टम ब्रेक हो गया था ओके दी मैं बात कर रहा था आप से पॉइंट से पहले हमाँ पास 6 ट्रम आ गया प्लस 6 के बाद क्या लिखेंगे 0.75 ऐसे ही रखेंगे पॉइंट जरू लिखेंगे ठीक है हम ब्रेकेट बनाके 6 से ग्रिटर क्या होता है 7-8 7-6 है तो 6 लिखेंगे न 7-6 ट्रम ठीक है बात क्लियर हुई भाई सबको देखें अब दुबारा से देखें मैंने यहाँ इसको किस तरना ब्रेक के मैंने इसलिए रोका था कि दोनों बा हमने 6 को लग किया प्लस 0.75 6 से ग्रिटर क्या होता है 7-6 यह वे है याद रखेगा कॉट्राइल डिसाइल परसंटाइल तीनों के लिए अगर पॉइंट में रिजल्ट आएगा अब देखेंस हम कंप्लीट कर लेते हैं दोनों को सेकंड ट्रम फिर्स टू यह सेकंड ट्रम बीटाइल के क्या लिए हमार पाच 50 हमने लिखा यहां पर 50 प्लस 0.25 अब हम 3rd ट्रम लेंगे क्या लिए पेटा हमार पास 53 माइनस सेकंड ट्रम पर 50 ठीक है पहले से complete कर लेते हैं देखें हम 50 को ऐसी Indian रखेंगे प्लस 0.25 को ऐसे रखा 53 में ते 50 को माइनस किया then we get 3 अच्छा जी अब हम फिर help लेते हैं अपने calculator की देखें भई सबसे पहले हम क्या करेंगे 3 को multiply करेंगे 0.25 से देखें पॉइंट का जरूर खाल लखेंगे पिटा equal किया 0.75 अब इसे में प्लस कर देंगे 50 को ठीक है तो हमारे result कितना बना 50.75 quarter 1 का result बना आपका 50.75 ये get हो गया q1 quarter 1 ठीक है quarter 1 ओके अब quarter 2 को बिल्कुल सेम सी तरीकी से हम देख लेते हैं दुबारा से बिटा quarter 3 Q3 अब आपको चाहिए 6 ट्रम आपने की ना 1 2 3 4 5 6 दोनों पर काम करें हमें ठीक है 6 ट्रम पर लिखा हमने 62 प्लस 0.75 अब हमें क्या चाहिए 7 ट्रम हमापस 73 माइनस 62 अब हम मालूम करना चाहते है quarter 3 ठीक है 62 ऐसे रखा प्लस 0.75 ब्रैकेट हम शुरू करते हैं बिटा हमारे पास है 73 73 से माइनस करेंगे 62 देन वी गेट 11 अब 11 को मैं multiply करूंगा 11 को मैं multiply कर रहा हूँ 11 11 multiply by 0.75 ठीक है जब 11 को multiply कि है तो हमारे पास बेटा कितना बना 8.25 इसमें प्लस क्या करेंगे हम 62 हमने प्लस कर दिया 62 को ठीक है जब मैंने 62 को प्लस किया तो मेरे पार रिजल्ट बना 70.25 यह मालूम हो हमें third quartile तीसरा quartile बेटा यह वो condition है जब हमारे पास देखें दोनों अब तक हमने जो solve के उपर वाला और यह इन दोनों के अंदर जो आपने चीज बिसकस की वो क्या थी देखें मैं दुबारा से दिखा हूँ आपको यहाँ पर हमारे पास complete number थे जैसे के 11 number हमने प्लस वन के हमारे पास का result आ गया अब हम जब यह कर रहे हैं इसके अंदर हमारे पास number 8 है और result decimal में आए जब decimal में आएगा तो हम इस तरह इसकी breaking करेंगे यह बेटा हमने मालुम क्या ungroup method simple method से quartile को ठीक है आई होग कि यह आपको अच्छी तरह क्लेर हो गया होगा quartile ungroup method से ठीक है simple method से इसके दोनों condition अब हम देख रहे हैं इसको by discrete method अब देखे हैं हमारे पास यह मैंने दुबारा से लिखा quartile ungroup discrete method ठीक है discrete method कब होता है